दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि किस तरीके से एक पेंशन भोगी घर बैठे अपने मोबाइल से अपना Life Certificate जमा करा सकता है। जैसे कि पेंशन भोगियों को हर साल नवंबर के महीने में अपनी पेंशन जारी रखने के लिए Life Certificate यानी कि जीवन प्रमाण पत्र जमा कराना पड़ता है। तो इसके लिए केंद्र सरकार के department of pension and pensioners welfare के द्वारा एक बड़ी ही अच्छी सुविधा की शुरुआत की गई है, जिसका नाम यहाँ पर दिया गया है face authentication. यानी कि अब एक पेंशन भोगी अपने स्मार्टफोन से ही घर बैठे अपना Life Certificate जमा करा सकता है। तो इसको किस तरीके से आप जमा करा सकते हैं, इसकी जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। स्टेप बाय स्टेप सब कुछ आपको यहाँ पर बताया जाएगा, इसलिए वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। तो पेंशन भोगियों की लाइफ को आसान और सुगम बनाने के लिए डिपार्टमेंट के द्वारा ये महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है। इसके बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। तो आइए देख लेते हैं कि किस तरीके से आप इसे जमा करा सकते हैं। तो सबसे पहले इस सुविधा का लाभ उठाने के लिए आपके पास में एक स्मार्टफोन होना ज़रूरी है। उसके बाद में आपके पास में aadhar card होना ज़रूरी है, जो कि आजकल सभी के पास में ये दोनों चीज़ें उपलब्ध हैं। यदि ये दोनों चीज़ें आपके पास में उपलब्ध हैं तो आप इस सुविधा के द्वारा अपना Life Certificate जमा करा सकते हैं। तो सबसे पहले आपके स्मार्टफोन में आपको आधार फेस आईडी जो सर्विस है इसे डाउनलोड कर लेना है गूगल प्ले स्टोर से। आप गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, इस सुविधा को आप सर्च कीजिए जो कि आधार फेस आईडी ऐप है, इसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करके आपके मोबाइल में आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद में आपको जाना पड़ेगा, जो यहाँ पर jeevan pramaan पोर्टल है उस पर जाना होगा, जो कि एक वेबसाइट है। वहाँ से आपको jeevan pramaan पोर्टल से जीवन प्रमाण का जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड करने पड़ेगा आपके मोबाइल में। तो आप जब jeevan pramaan पोर्टल की जो वेबसाइट है jeevan pramaan dot G O V dot in package और डाउनलोड, तो इस पर आपको क्लिक करना है यहाँ पर कि client installation document for Android face app, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है आपके मोबाइल में। जैसे ही आप इसको इंस्टॉल कर लेते हैं आपके मोबाइल में तो आप उसे ओपन कर लीजिए। जैसे ही आप ओपन करते हैं तो आपके सामने ये वाली जो स्क्रीन है वो यहाँ पर हाजिर हो जाएगी। तो इसमें आपको परमिशन देनी है कि give required permissions, this opens a screen for operator authentication, give required information, submit enter OTP, scan face of operator, on being successful popup will appear, client registration successful. तो सबसे पहले यहाँ पर आपको आपका जो आधार नंबर है वो फिल कर देना है, आपका मोबाइल नंबर फिल कर देना है और ईमेल आईडी यदि है तो वो भी फिल कर देनी है। सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद में सबसे पहले आपको जो ऑपरेटर है एज ए ऑपरेटर आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसके बाद में आप नेक्स्ट प्रोसेस कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि the operator authentication is a one time process, pensioners can also be the operator. After operator authentication a screen will open for pensioner authentication. One operator can generate DLC of multiple pensioners. यानी कि यदि आपने एक बार अपने आप को एज ए ऑपरेटर रजिस्टर कर लिया है तो आप खुद के साथ साथ में अन्य लोगों का भी dlc मोबाइल से जमा करा सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट स्टेप शुरू होता है यहाँ पर पेंशनर्स authentication. तो पेंशनर्स authentication करने के लिए आपको आपका आधार नंबर डालना है, आधार से लिंक्ड मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको डालना है। आपके मोबाइल पर फिर ओटीपी आएगा, ओटीपी यहाँ पर आपको डाल देना है और उसे कर देना है सबमिट। इतना करने के बाद में आपका पेंशनर्स authentication हो जाएगा। फिर जैसे कि यहाँ पर जानकारी मांगी गई है, आपके आधार में जो भी नाम है वो नाम यहाँ पर आपको फिल कर देना है। कौन सी पेंशन यहाँ पर आपको मिल रही है वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपकी सैंक्शनिंग अथॉरिटी कौन है वो यहाँ पर सेलेक्ट करना है। डिसबर्सिंग एजेंसी क्या है ये यहाँ पर आपको सबमिट करना है। आपका पीपीओ नंबर क्या है, अकाउंट नंबर क्या है, और दो सर्टिफिकेट आपको देने होते हैं कि री एम्प्लॉयड और री मैरिज वाले, तो दोनों में आप नो नो कर दीजिए। और उसके बाद में आपको एक डिक्लेरेशन देनी है कि I certified that above declarations are true and accurate. तो ये आपको चेक बॉक्स में क्लिक कर देना है। सारी जानकारी आपको फिल करने के बाद में आपको नीचे वाला भी जो है वो टिक करना है चेक बॉक्स और सबमिट कर देना है। यदि आपकी कोई इन्फॉर्मेशन सही नहीं है तो आपका dlc रिजेक्ट भी हो सकता है, इसलिए इन्फॉर्मेशन देते समय आप सभी बातों का ठीक से ध्यान रखें। इतना करने के बाद में आप सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद में नेक्स्ट एक पॉपअप विंडो आपके सामने ओपन होगी जिसमें ये सब कुछ लिखा होगा कि you have selected following PPO number for jeevan pramaan generation. आपका पीपीओ नंबर यहाँ पर आ जाएगा। और उसके बाद में कि I the holder of Aadhaar hereby give my consent to M E T Y to use my Aadhaar, तो आपको कंसेंट देनी है। और उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पर आएगा आपको स्कैन करना है, तो वहाँ पे फोटोग्राफ यानी आपका जो फेस है उसे स्कैन किया जाएगा। यदि आप कंसेंट यहाँ पर देते हैं तो आपको क्लिक करना है स्कैन पर। स्कैन पर क्लिक करने के बाद में नेक्स्ट विंडो यहाँ पर आपके सामने ओपन होगी जिसमें पूछा जाएगा कि do you want to scan your face, तो इसमें आपको यस करना है। जैसे ही आप यहाँ पर यस पर क्लिक करते हैं नेक्स्ट विंडो आपके सामने ओपन होगी और ओपन होने के बाद में आपका जो चेहरा है वो यहाँ पर आपको रखना है, एकदम स्ट्रेट रखना है, इधर उधर मोड़ना नहीं है उसको। और उसके बाद में जब आप प्रोसीड पर क्लिक करते हैं तो आपका कैमरा ओपन हो जाएगा और इस तरीके से आपका जो फेस है उसे स्कैन किया जाएगा। तो while doing face authentication keep your face straight and follow the instructions shown on screen, यानी कि जो भी इंस्ट्रक्शंस आपके स्क्रीन पर आते हैं उन्हें आपको फॉलो करना है। और इतना होने के बाद में after face scanning DLC submission appears on the mobile screen along with the Pramaan ID and PPO number. तो आप देख सकते हैं यदि आपका जो फेस है वो मिल जाता है तो thank you for submitting digital life certificate, Pramaan ID so and so for PPO so and so, and you can view your life certificate on the portal jeevan pramaan dot G O V dot in by giving the Pramaan I D. तो इस तरीके से आपका जो सारा काम है वो यहाँ पर हो चुका है, आपका Life Certificate जमा हो चुका है। और इतने सिंपल तरीके से एक पेंशन भोगी घर बैठे अपना Life Certificate अपने मोबाइल से बिना किसी एडिशनल एसेसरीज के सबमिट कर सकता है। तो काफ़ी अच्छा कदम ये उठाया गया है पेंशन भोगियों के लिए। इसके संबंध में आपकी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, आपकी हर संभव मदद हमारे द्वारा की जाएगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को अधिक से अधिक आपके दोस्तों के साथ में शेयर करें, जिससे वो भी घर बैठे अपना Life Certificate जमा करा सकें।